पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको बताया था कि mathematics क्या होती है, mathematics कैसे datascience के अंदर यूज़ होती है और mathematics की ब्रांचेस कौन कौन सी हैं। इस series का नाम है ज़ीरो टू mathematics और डिस्क्रिप्शन में इसका मैंने लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से जाके इसे ज्वाइन कर सकते हैं। और ये series हमारी पार्ट है एक छः माह के लॉन्ग कोर्स का, जिसमें हम datascience और AI सिखा रहे हैं। इन तीस दिनों के अंदर हम जिस चीज़ को पढ़ने वाले हैं वो है mathematics for data science and A I. उसमें जो हमने कल जो मेजर टॉपिक्स डिस्कस किए उसमें था mathematics, एंड then उसके साथ हमने जो डिस्कस किया था वो था जनाब हमारा branches of mathematics. Then we jumped into number theory और आज number theory को ही आगे लेके चलने वाले हैं। Number theory के बारे में मैंने कल भी आपको बताया था और आज उसकी डेफिनेशन भी हम देखते हैं और number theory किस तरीके से हमारे datascience और मशीन लर्निंग के टास्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसको भी हम देखने वाले हैं। ये प्योर mathematics है जैसे कि मैंने कल भी बताया था, और number theory के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस नंबर को क्या कह रहे हैं। जैसे हम कल काफ़ी डिफरेंट एग्जांपल्स देखे थे number theory की और हमने डिफरेंट किस्म के नंबर्स भी देखे थे, सीक्वेंसेस भी देखे थे। आज उसको थोड़ा सा डीप डाइव करेंगे और हम देखेंगे कि number theory हम किस तरीके से अपने फील्ड के अंदर यानी कि datascience के अंदर लेके आ सकते हैं। मैं यहाँ पे अभी अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। Number theory के बारे में हम थोड़ा सा और एडवांस लेवल पे भी देखते हैं। Just one second and you can see the screen hopefully. Okay, तो यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हम number theory की पहले दोबारा से डेफिनेशन देखते हैं and then we move further. Number theory की अगर डेफिनेशन की बात की जाए तो number theory जो है ये often termed as queen of mathematics, ठीक है। जैसे mathematics को क्वीन ऑफ साइंस बोला जाता है और इसी तरीके से number theory को क्वीन ऑफ mathematics बोला जाता है। रीज़न क्या है, आपका अगर चेस का शौक है ना, चेस यानी कि शतरंज की गेम, उसके अंदर क्वीन जो होती है उसके डिफरेंट किस्म की चालें आप चल सकते हैं क्वीन से, यानी कि हर डायरेक्शन में क्वीन मूव कर सकती है। इसका मतलब ये होता है कि यहाँ से अगर हम क्वीन ऑफ mathematics इसे बोल रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा फील्ड्स के साथ लिंक्ड है। फॉर एग्जांपल केमिस्ट्री के साथ, फिजिक्स के साथ, अप्लाइड mathematics में जब भी कभी नंबर्स की बात आएगी तो number theory हमारे माइंड में होना ज़रूरी है। और ये प्राइमरीली रिवॉल्व करती है around investigating the inherent properties of numbers. यानी कि यहाँ पे मैंने दो लिख दिया, चार लिख दिया, छः लिख दिया, सात लिख दिया, आठ लिख दिया, दस लिख दिया। अब इनकी इनहेरेंट प्रॉपर्टीज यानी कि इन नंबर्स को क्या बोलेंगे, क्यों बोलेंगे, किस वजह से बोलेंगे, वो सब डिपेंड करता है आपकी number theory के ऊपर। और number theory एक और चीज़ बताती है, वो रिलेशनशिप बताती है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दो है और ये चार है, ठीक है। अब अगर चार को देखा जाए तो चार एक ऐसा नंबर है जो दो पे डिवाइड भी हो जाएगा, और चार एक ऐसा नंबर है अगर दो को दो में जमा करें तो हमारे पास चार भी आ जाता है। And there are many other things जो चार के साथ हम और दो के साथ रिलेशनशिप में देख सकते हैं। तो हम रिलेशनशिप ऑफ नंबर्स भी इसी number theory के साथ डिस्कस करते हैं।
And then the structure they form, जो भी स्ट्रक्चर है उनकी, यानी कि सीक्वेंस कैसी बन रही है। जैसे मैंने फाइबोनाची सीरीज जो थी या नंबर्स थी, सीक्वेंसेस थी, वो कल आपको बताया था कि आप कोई भी नंबर लिखें फिर दूसरा नंबर लिखें, जब इन दोनों को जमा करेंगे तो तीसरा नंबर आएगा, पिछले दो को जमा करेंगे तो आपके पास दो आता है जो अगला नंबर है, दो और एक तीन, तीन और दो पाँच, पाँच और तीन आठ, आठ और पाँच तेरह, तेरह और आठ इक्कीस। इस तरीके से जब आप नंबर्स को आगे लेते लेके लेके जाते हैं तो इसको फाइबोनाची सीरीज बोलते हैं, जो मैंने कल भी आपको बताया था। सो ये स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं नंबर्स की और उसकी फॉर्म की, इसको भी हम इस चीज़ के अंदर स्टडी करते हैं। अब number theory के रिलेटेड आपको काफ़ी क्वेश्चंस आपके माइंड में आते होंगे कि यार number theory हम किस तरीके से जो है वो फर्दर हम रीड आउट कर सकते हैं और number theory में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं जो काउंट होते हैं। अब देखते हैं हम number theory को और भी डिटेल में। ओके, <coughs> तो number theory number theory number theory की बात हो रही है। अब मैं बात करता हूं number theory के अंदर कि ये number theory जब हमारे पास आ जाती है जिसके अंदर स्ट्रक्चर, नंबर की इनहेरेंट प्रॉपर्टीज और बाकी चीज़ें देखते हैं, तो ये एक्सप्लोर करता है behaviour and characteristics of number such as primes, prime number मैंने आपको कल बताया, and the role in various mathematical phenomena. अब अगर मैं बात करूं number theory को क्वीन ऑफ mathematics बोला है, और हमारे पास नेचर के अंदर जो है अगर आप गौर करें जब भी नेचर का लफ्ज़ आता है तो हमारे पास कुदरत का लफ्ज़ के साथ साथ साइंस ज़रूर होती है, क्योंकि साइंस क्या है, हम जब नेचर को स्टडी करते हैं वो नेचर में कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको हम फिनोमिना हो सकता है, कोई मॉलिक्यूल हो सकते हैं, कोई chemistry, physics, biology, anything we can study, तो वो नेचर होती है। अगर नेचर को समझना है तो ज़ाहिर बात है क्वीन ऑफ साइंस जो है उसको अगर आप समझ जाएंगे तो आपको नेचर की समझ आ जाएगी। तो क्वीन ऑफ साइंस क्या है, वो है mathematics. और ये मैं नहीं कह रहा, बड़े डिसेंट साइंटिस्ट जो दुनिया के गुजर चुके हैं उन्होंने बोला है। जो कल आपकी मैंने असाइनमेंट भी आपको बताई थी वो ये थी कि आपने देखना है mathematics को कौन कैसे डिफाइन करता है। और आज की आप छोटी सी असाइनमेंट ये देखेंगे कि क्वीन ऑफ साइंस math को क्यों बोला जाता है। ये मैं साथ साथ नोट डाउन इस वजह से कर रहा होता हूँ ताकि मेरे माइंड में रहे कि mathematics is queen of sciences, इसे क्यों बोला जाता है, साइंस या साइंसेज, यानी कि जितनी भी साइंस के अंदर टर्मिनोलॉजीज हैं या साइंसेज बोल लेते हैं हम, जितनी भी साइंसेज हैं, क्वीन ऑफ साइंसेज जो है वो हमारे पास mathematics है। ठीक है, अब जब हम क्वीन ऑफ साइंसेज की बात कर रहे हैं और हम इसको पढ़ रहे हैं तो हमें कौन सी चीज़ों को मद्देनज़र रखना होगा। ज़ाहिर बात है अगर आप क्वीन को नहीं समझ सकते तो क्या उस एक जगह को समझ सकते हैं जिस चीज़ की वो क्वीन है? यानी कि अगर आप math को नहीं समझेंगे, how is it possible कि आप साइंस को समझ पाएंगे? ठीक है, और ख़ास तौर पे जब डेटा की बात होती है which are numbers, तो उसको आप कैसे समझ पाएंगे? तो datascience के लिए आपको mathematics आना ज़रूरी है। अब datascience या आजकल के दौर में जिसको हम बिग डेटा बोलते हैं, जितना बड़ा डेटा होगा उतना ज़्यादा आपको कैलकुलेशन के लिए चीज़ें चाहिए होंगी। जैसे मैंने कल भी बताया था कि अगर आप छोटी कैलकुलेशन हो तो आप कैलकुलेटर पे कर लेते हैं, बड़ी हो तो आपको कंप्यूटर यूज़ करना पड़ता है, उससे भी बड़ी हो तो आपको हैवी कंप्यूटर यूज़ करना पड़ता है। इसी तरीके से datascience का मतलब यह है कि बिग नंबर्स को डील करना, बड़े बड़े नंबर्स को। तो आपको अगर number theory का पता होगा तो ये बहुत आसानी से हो पाता है। और datascience की एक ब्रांच है जिसको हम मशीन लर्निंग बोलते हैं, which we are going to start in next month. और मशीन लर्निंग के अंदर अगर आप गौर करें तो हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज होती हैं जिसकी बेस पे आज का बेस पे आज का फिनोमिना चला हुआ है। तो machine learning, deep learning, data science और इस तरह की बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजीज जिसमें ए आई सरे फहरिस्त है, जिसको हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोलते हैं, इंटेलिजेंस, इसके लिए math क्यों ज़रूरी है और उसमें भी ख़ास तौर पे number theory क्यों ज़रूरी है। अब इससे अगले लेक्चर के अंदर मैं आपको वही चीज़ बताने वाला हूँ।